फिटकरी करेगा आपके हर दुख को दूर हाई अब्रिवन मैं हूँ आपकी होस्ट अभिलाशा दोस्तों यहाँ पर आज का मंत्र यह है कि अपनी लाइफ को खुशनुमा बनाने के लिए आप फिटकरी का इस्तेमाल कर सकते हैं यह फिटकरी एंटिसेप्टिक होता है और इसलिए पुराने जमाने में जब शेविंग करते थे जेंट्स लोग उसके बाद थोरा सा जो कट फट जाता था तो उसके बाद फिटकरी का इस्तेमाल किया जाता था ताकि जो भी कटा है फटा है उसके ना तो निशान हो और ना ही घाओ में दर्द हो और तो और फिटकरी का इस्तेमाल अपनी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए भी किया जाता है फिटकरी आपके बाल और आपकी स्किन के लिए भी बहुत ही जादा फायदे मन्द है लेकिन फिटकरी का फायदा यही पर खतम नहीं होता है यह आपकी जिन्दगी में बहुत सारी खुशाली भी लाने का काम करता है बस आपको ये पता होना चाहिए कि इसका इस्तिमाल आपको कब और कहां करना है तो आज में आपके साथ में 5 ऐसे टिप्स शेयर करने वाले हूं कि आपको अगर जो प्राब्लम है उस प्राब्लम के लिए आपको fit curry का इस्तिमाल कैसे करना है अगर आपके घर में वास्तु दोश है तो ऐसे में एक शीशे के बाउल में फिटकरी लेना है और उसे घर के में दरबाजे के पास यानि एंट्री के पास रख देना है ऐसा करने से आपके घर का वास्तु दोश दूर हो जाता है अगर आपका बच्चा पढ़ाई करने की एज ग्रूप में है और उसका फोकस जादा नहीं बन पाता है तो ऐसे में आप फिटकरी को बच्चे के स्टडी टेबल पर रख सकते हैं क्योंकि फिटकरी मरकरी को रिप्रेजेंट करता है ऐसे में वो स्टूडेंट्स के अंदर फो वर्क प्लेस है उसके में द्वार पर में एंट्री पर उसे हैंग कर दीजे आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपका काम बहुत अच्छा चलने लगा है अगर आपके घर में आप या फिर कोई और भी सदसे जिसको स्लीप प्रॉबलम है जिसको नींद नहीं आती है ल लख देजिए आप देखोगे कि नींद की क्वालिटी बहुत अच्छी हो गई है अगर आपने कोई नई कार खरीदी है तो अपनी नई कार में फिटकरी को एक ग्लास बाउल में लेकर जरूर रखे ये आपको इविल आई से प्रोटेक्ट करता है यहाँ पर एक टिप एक् और जिसे भी नजर लगी है भले ही आपको या किसी इनसान को या फिर आपके घर को उसको साथ बार बार लेना है एंटी क्लॉक वाइस उसके बाद उस फिटकरी को किसी भी बहते हुए पानी में नाला में फैक दीजिए आप देखोगे कि नजर से आपको मुक्ति मिल जाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और ऐसे ही अच्छे वीडियो देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फर वाचिंग बाई